कंसोलिडेशन कंसोलिडेशन कल वो करेक्शन हो गया मामला।
कल करेक्शन मोड में आ गया मामला बिल्कुल और कल सेटअप भी वही दिखा रहा है। कल चौतरफा सेलिंग थी। कल डीआईएस ने भी कैश बेचा <laughs> दो करोड़ ही बेचा लेकिन बेचा। और एफआईएस ने बेचा करीब करीब उन्नीस सौ करोड़। और वो जो एफआईएस का बार बन रहा था ना एक ऐसा मेरे को लग रहा था कि शायद थोड़ा सा वो रेड जो लाइन है वो धीरे धीरे कम हो रही थी। कल वो वापस एक बड़ी रेड लाइन बन गई। जो शुरुआत हुई थी एक्सपायरी वाले दिन से चार हज़ार करोड़ बेचा था अगले दिन हज़ार करोड़ फिर सात सौ करोड़ परसों तिरानवे करोड़ और कल उन्नीस सौ करोड़ एफआईएस ने बेच दिया। ये ट्रेंड चेंज हुआ है एफआईएस की तरफ से भी, शायद वो प्रॉफिट बुक कर रहे हैं, मोमेंटम मार्केट में थोड़ा सा फिजल आउट हुआ है। ये ईटीएफ मनी हमेशा यही करती है, जहां मोमेंटम फिजल आउट होता है वहां पे वो प्रॉफिट बुक करते हैं, तो ये प्रॉफिट बुकिंग चल रही है वहां पर। कल इंडेक्स फ्यूचर्स में भी सेलिंग आई, कल आठ सौ साठ करोड़ की इंडेक्स फ्यूचर्स में सेलिंग थी और स्टॉक फ्यूचर्स में दो हज़ार करोड़ की सेलिंग थी। एक तरीके से अच्छा साइन है, एक तरीके से क्यों, क्योंकि अगर रिवर्सल आएगा तो रैली भी बड़ी होगी। अगर एक इसमें बहुत बड़ा होता है अगर, और Stock Market में अगर वैसे सबसे ज़्यादा जैसे कहते हैं ना बड़ा आउटलायर होता है कि अगर ये होता, लेकिन अगर मार्केट में रिकवरी आ गई तो खैर शॉर्ट कवरिंग आ सकती है। लेकिन मामला तो खैर कल सेलिंग का हुआ है और कल आप देखेंगे तो कल लॉन्ग कटे ज़्यादा, नौ हज़ार दस लॉन्ग कटे, कल बहुत ज़्यादा शॉर्ट नहीं जुड़े हैं सिस्टम में। लॉन्ग शॉर्ट कम हुआ है क्योंकि लॉन्ग कटे नौ हज़ार लॉन्ग कटे हैं कल, शॉर्ट सात सौ जुड़े हैं, कोई बहुत ज़्यादा शॉर्टिंग नहीं हुई है। लॉन्ग एक्सपोजर इसके लिए उनचास परसेंट पर आ गया। इसके लिए मैं कह रहा हूं कि मार्केट में अभी और डिक्लाइन की पॉसिबिलिटी है। भले ही ये लॉन्ग एक्सपोजर कम हुआ है, लेकिन लॉन्ग एक्सपोजर कम हुआ है सिर्फ लॉन्ग कटने की वजह से, शॉर्ट्स तो अभी सिस्टम में जुड़ने शुरू नहीं हुए हैं। क्या ये मार्केट यहाँ से शॉर्टिंग होगी, ऐड होंगे शॉर्ट्स, क्या ये मार्केट उन्नीस हज़ार तक करेक्ट हो सकता है? हो सकता है, पॉसिबिलिटी है। लॉन्ग शॉर्ट चार्ट लेकर आइए एक बार, और इस बार हम सिर्फ रेशियो पर फोकस करेंगे। ये वो रेशियो है जो देखिए अब आप उस सपोर्ट, इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल को ब्रीच कर रहा है। और एक चीज़, कल इंडिया विक्स बहुत दिनों के बाद एक उसमें मूव आया, करीब करीब दस परसेंट का मूव आया इंडिया विक्स में, इलेवन पॉइंट टू एट तक आया। पुटकॉल रेशियो थोड़ा ओवरसोल्ड जरूर हुआ है, ज़ीरो पॉइंट नाइन टू से गिरकर ज़ीरो पॉइंट सेवन फाइव पर आया है, लेकिन ये आने को और नीचे आ सकता है और हो सकता है आज थोड़ी शॉर्ट कवरिंग आ जाए, लेकिन अब मार्केट का ट्रेंड बदल गया। अब मुझे लग रहा है ये मार्केट एक बार के लिए आपको उन्नीस हज़ार एक सौ, उन्नीस हज़ार दो सौ तक जाने का दमखम रखती है, पॉसिबिलिटी है। तो अब मार्केट का जो टेक्सचर है वो नियर टर्म में, सिर्फ नियर टर्म में बाय ऑन डिप से सेल ऑन रैली पर आ गया, सिर्फ नियर टर्म में। अगस्त का फ्यूचर का प्रीमियम अगर आप देखेंगे तो सेवेंटी नाइन पॉइंट का प्रीमियम घट के सेवेंटी पॉइंट पर रह गया और चार स्टॉक बैन में आ गए हैं। इंडिया बुल हाउसिंग, पीईएल और हिंदुस्तान कॉपर ऑलरेडी थे बैन में, कल जीएनएफसी भी ऐड हो गया बैन में। तो सेटअप जो है वो सेटअप खराब है। आ, हो सकता है थोड़ी शॉर्ट कवरिंग आ जाए, लेकिन वो एक होप ट्रेड है। मार्केट का वर्डिक्ट बहुत क्लियर है कि नियर टर्म के लिए ट्रेंड थोड़ा खराब हुआ है और अब शायद सेल ऑन रैली में आपको ज़्यादा पैसे बनेंगे instead of buy on dips, लेकिन हम उसको रिविजिट करते रहेंगे।
टेक्सचर बदल गया, ट्रेंड बदल गया, कल सारे समीकरण बदलते हुए नजर आए। तो ये अब तक बाय ऑन डिप्स के मार्केट से अब हम शायद for the time being at least sell on rallies का बाजार बन गया, यानी कि उछाल में बिकवाली करें। आज तो उछाल भी नदारत रहेगा। <laughs> गिफ्ट निफ्टी कह रहा है कि दबाव के साथ शुरुआत होगी, तो निफ्टी का फिर आज का अप्रोच क्या रहेगा?
आज का अप्रोच निफ्टी का देखिए, आज हम निफ्टी में थोड़ा वॉच आउट करेंगे, बहुत ज़्यादा कूदेंगे नहीं किसी ट्रेड में। मैं लेवल्स बता देता हूँ, हालांकि लेवल्स इतने मीनिंगफुल नहीं है, लेकिन फिर भी क्योंकि कई लोग लेवल्स को रिस्पेक्ट करते हैं, तो इसके लिए सबसे इंपॉर्टेंट लेवल जो पहला सपोर्ट है वो है 19423। कल का लो, कल आखिरी घंटे में रिकवरी हुई अच्छी, 100 पॉइंट की रिकवरी हुई है, ऐसा नहीं है कि छोटी रिकवरी हुई, एग्जैक्ट 100 पॉइंट की रिकवरी हुई है। तो इसके लिए 19423 कल का लो, और हम आज पैंसठ पॉइंट अगर गैप डाउन से खुलेंगे तो पैंतीस पॉइंट रह जाएगा। कई लोग ये ट्रेड लेते हैं आशीष की ठीक है आज हम गैप डाउन के साथ खुल रहे हैं, मैं एक लीप ऑफ फेथ ट्रेड ले रहा हूँ कि मैं बाय कर रहा हूँ, कल के लो का स्टॉप लॉस लगा दे रहा हूँ। वो एक तरीका होता है, लेकिन वो रिस्की है। बड़ा सपोर्ट क्या है 19385, क्योंकि आज एक्सपायरी है, वो ऑप्शंस के हिसाब से जो इकलौता पुट जहां पर थोड़ा सा वो ऑप्शन का डेटा बचा है वो 19400 का है, तो 19385 एक बड़ा सपोर्ट है। रेजिस्टेंस कहाँ पर है? पहले तो 19550 निकलना मुश्किल होगा, जो कि आपका 20 डे एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज है, वो गिरकर 563 से 550 पर आ गया है। और दूसरा बड़ा रेजिस्टेंस 19600 जो कि ऑप्शंस बेस्ड है, मेरे ख्याल से ये क्रॉस नहीं होगा, इसमें टाइम लगेगा। स्टेबिलिटी जब तक ना आए तब तक कोई ट्रेड नहीं है। अगर निफ्टी ने कल का लो बचाया और एक घंटे तक टिक गए हम उसके ऊपर, स्टेबिलिटी आई, 19550 के ऊपर निकल गए आप, ये सब आपको वेट करना पड़ेगा, तब एक बाय ट्रेड इनिशिएट होगा और उस बाय ट्रेड में स्टॉप लॉस लगेगा 19,423 का। लेकिन मेरे ख्याल से बड़ा ट्रेड होगा अगर रिकवरी फेल होती है, जहां पर भी रिकवरी फेल हो और 19,550 रिजेक्ट हो, वहां पर शॉर्ट कर दें और एक स्टॉप लॉस लगा दें 19,600 का। डे ट्रेडर्स के लिए ये स्ट्रेटजी होगी।
ये है <clears throat> निफ्टी का आज का approach. 550 600 for the time being निकलना मुश्किल, उसको मद्देनजर रखते हुए स्ट्रैटेजी आपकी स्क्रीन्स पर। निफ्टी बैंक, इसने भी कल इंपॉर्टेंट एवरेज, ऐसा नहीं कि सिर्फ निफ्टी ने, इसने भी अपने इंपॉर्टेंट एवरेजेस कल ब्रीच करे, थोड़ा बहुत ज्यादा पेन इसमें था। क्या करना चाहिए?
हाँ, निफ्टी बैंक में बहुत पेन था कल, और निफ्टी बैंक ने एक्चुअली कल कंप्लीट ट्रेंड रिवर्सल दिखा दिया, जो 45,100 को होल्ड कर रहा था। कल कॉल राइटिंग देखिए आप निफ्टी बैंक में किस लेवल की कॉल राइटिंग हुई है। तीन कॉल्स लेके आते हैं पहले, उसके बाद एक अलग से डिस्कस करेंगे। 45,000, 45,100 और 45,200, ये तीन कॉल्स और ये आज की एक्सपायरी की कॉल्स हैं। इनमें ओपन इंटरेस्ट देखिए आशीष, 35 लाख शेयर जुड़े 45,000 की कॉल में, 21 लाख शेयर जुड़े 45,100 की कॉल में और 45,200 की कॉल में 28 लाख। ये बेसिकली जीरो था इनका तीनों का ओपन इंटरेस्ट, और तीनों में कल 30-30 लाख शेयर जुड़ गए ओपन इंटरेस्ट के। जस्ट एक एग्जांपल देने के लिए 45,000 की कॉल को सेपरेटली देख लेते हैं। 45,000 की कॉल में क्या हुआ, सत्रह सौ पचपन परसेंट का ओपन इंटरेस्ट जंप, मतलब इतना मैंने कभी नहीं देखा। और प्रीमियम कोलैप्स देखिए 76 परसेंट का। ये आपको बता रहा है किस लेवल की कल कॉल राइटिंग हुई है। और जब इस लेवल की कॉल राइटिंग होती है ना एक्सपायरी से एक दिन पहले, तो वो आपको इंडिकेट कर देता है कि मार्केट का ट्रेंड बदल गया है। फिर से अगर यूज़ कर रहा हूँ तो अगर ये क्रॉस हुआ तो बड़ी रैली आएगी, लेकिन टफ लग रहा है मुझे, मुझे नहीं लग रहा कि इतनी आसानी से होगा। पहला forty five one hundred to forty five two hundred का जो एक आपका बड़ा सपोर्ट था, अब वो आपका एक बड़ा रेजिस्टेंस बन जाएगा। Forty five one hundred to forty five two hundred. Buying कहाँ करनी है आपको? बाइंग करनी है आपको सिर्फ और सिर्फ अगर फोर्टी फाइव टू हंड्रेड के ऊपर हम निकल जाएं और टिक जाएं। निकलना जरूरी है और टिकना जरूरी है, उसके ऊपर टिकें तभी आपको बाइंग करनी है। देखिए थोड़ा कंफर्ट आना चाहिए बाइंग करने से पहले, तभी आपको बाय करना है। और सपोर्ट कहाँ पर है? पहले तो फोर्टी फोर सेवन ट्वेंटी जो कल का लो है, और फोर्टी फोर फाइव फिफ्टी जो fifty day exponential moving average है। बैंक निफ्टी में आप ट्रेड सेल ऑन रैली की है, इसमें कोई डाउट नहीं है मुझे। और अगर फोर्टी फोर फाइव फिफ्टी टूट गया तो पॉसिबल है कि हम इवन forty three five hundred, forty four thousand तक के भी लेवल्स देख लें एक बार के लिए। मार्केट में अपने आप को हमेशा एडजस्ट करना होता है आपको, आप एक परमा व्यू लेकर नहीं चल सकते। बहुत लोग कह रहे हैं कि मेरा तो forty eight thousand, fifty thousand का व्यू था, वो तब था, और मैं अभी भी कह रहा हूँ कि एक स्लाइटली लॉन्गर टर्म पर्सपेक्टिव से वो व्यू अभी भी इंटैक्ट है, लेकिन अगर नियर टर्म में कुछ चीज़ें बदल रही हैं तो आपको उसी हिसाब से एडजस्ट करना होगा अपने आप को। बेसिकली आप गूगल मैप लगाकर आप कहीं निकलते हैं रास्ते में, अगर कोई वो वन, वन वे है, ट्रैफिक ट्रैफिक ज़्यादा है, कोई सड़क बंद हो जाती है मान लो, तो आपको घूम के जाना पड़ता है, पहुंच तो जाते हैं आप डेस्टिनेशन में, लेकिन टाइम ज़्यादा लगता है उसमें।
ट्रैफिक ज्यादा आ जाता है तो।
तो ये वो वाला मामला है, एक, एक सड़क बंद हो गई बीच में, उसमें टाइम लग रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन नियर टर्म में थोड़ा सा प्रॉब्लम है मार्केट में।
बहुत, बहुत बढ़िया एग्जाम्पल। ये रोज घर जाते जाते शाम को।